नमस्कार मैंने बहले भी राजमिक कोरोना की स्थिती के बारे में बताया था और कोरोना संक्रमन में प्रधी की जानकारी भी थी इसे देखते हुए कोरोना जाज को और बढ़ाते हुए अब 1,25,000 से अधिक जाज प्रते दिन किया जा रहा है अब कोरोना मरीज की संख्या में प्रते दिन कमी आ रही है कोरोना के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए 5 मई से 15 मई 2021 तक बिहार में लॉकडाउन लगाया गया सह्योगी मंत्रीगन एवन पदाविकारियों के साथ बिहार में लागू लॉकडाउन के स्थिति के सुप्षा की गई लॉकडाउन के सकारात्मक प्रभाव को देखते हुए अगले 10 दिनों अर्था 16-25 मई 2021 तक लॉकडाउन को विस्तारित करने का निर्मे लिया गया जब से लॉकडाउन लागू किया गया है हम लोग सभी का ध्यान रख रहे हैं किसी की उपेक्षा नहीं की गई है और पूरी कोशिस है कि हर जरुरत मंद तक सहायता पहुचे इसके लिए कारियरत पूरी टीम पूरी लगन एवन परिसेंट के साथ लगी हुई दिनान 17 मई को 22 जिनों के सामुदाई किचन का वर्च्वल टूर के माध्यम से वहां चलाई जा रहे ही विवस्थाओं का जायजा लिया गया और कई लाभाथियों से बाचित की गया जिनों के कई लाभाथियों ने कहा कि सामुदाई किचन के माध्यम से अच्छा ठाना मिल रहा है और कई लोगों ने यह भी कहा कि हम लोग खाना अपने बच्चों तथा बुजर्गों के लिए घर पर भी ले जाते हैं लाभाथियों ने सीधे संवाद के दौरान बताया कि सरकार ने इस परिस्तिती में जो कड़म उठाये हैं वो असराहमी हैं राजी के सभी 38 जिलों में 432 सामुदाई किचन चलाय जा रहा है सरकार की मंसा है कि लॉक्टाउन में मजदूर, मिर्धन, निरास्रित, नेसक एवन जरुवत मंदों को दोनों वक्त सुद्ध भोजन विले एवन कोई फूखा न रहे सभी सरकारी अस्पतालों में रोगियों के परिजनों के लिए भी सामुदाई किचन के बातें से भोजन उतलब्द कराया जाया होम आइसलेशन में रहने वाले कोविड मरीजों एवन उनके परिजनों के लिए भोजन की विवस्ता करने का मिर्देश दिया गया साथ ही सामुदाई कीचन में आने वाले बच्चे बच्चियों के लिए दूथ विवस्था करने का निद्देश दिया गया कुरोना के रोगी जो घर पर आइसोलेसन में रहकर इलाज रथ हैं उनके शरीर का ताक्मा एवं ऑक्सीजन इस्तर नियमिक तोर पर स्वास्थ कारिकरताओं द्वारा लिये जाने की सुरुबात की गई जिन मरीज का ऑक्सीजन इस्तर कम होगा उनका चिकच्चिय प्रवेक्शन में इलाज कराया जाएगा और जरुवत पढ़ने पर अस्पतार में भूती कराया जाएगी मुझे विश्वास है कि तिन इच्छा सकती सकरात्मक सोच के साथ बिहारवासी कुरोना की खिलाब इस जंग में अवस्य सफर होगी पहले की तरह पुना मैं पील करता हूँ कि मास्क लगाएं दो गज की दूरी बनाये रखें हाथ साफ रखें और समय आने पर ठीका अवस्य लगाएं आप सबको बहुत बहुत